कियो आज यहां के राजा को डारा के दर पर आना पड़ा? डारा मेरी और तुभारी कोई दुश्मनी नहीं है ऑभी नहीं सकती क्यों कि हम एक ही ठैली का चट्टे बठटे हैं हम बुरे बन का रातंग फेलाते हैं और तुम लोग सफेद कप्ड़े पहन कर आतंग फेलाते हो बोले भाले लड़कों को आतंग बादी बनाते हो मुझे शाका का सर्थ चाहिए दारा वरना वो तुम्हें मार देगा मिल जाएगा मिल जाएगा शाका की तलाश जा रही है और दूसरा मुझे मेरी बेटी वापिस शाएगे वो भी मिल जाएगी लेकिन राजा साहब हर चीज की एक कीमत होती है कीमत बोलो बड़ी धाक है आपकी इस इस इलाके में आप यहां के राजा जो ठहरे और फिर उपर से मने काम की बात करो काम की ब आदमी आपकी मिलिटरी ने पकड़ रखे हैं थोड़ा वक्त दो उनको भी छुड़वा देंगे और फिर हमें बॉर्डर पार भी करवाना होगा अकेले तो मैं बहुत आसानी से पार कर सकता हूं लेकिन मेरे साथ मेरी पूरी पल्टन होगी और मैं नहीं चाहता कि तुम्हार मिलिटरी वाले उनकी लाशे बिछा दें और मैं अकेला उस पार पहुंचूं ठीक है तुम्हारा ये काम भी मैं करवा दूँगा बहुत खुम शाका का सर तो तुम्हें यहीं पेश कर दिया जाएगा लेकिन तुम्हारी बेटी वह हमें बॉर्डर पार करवाने के बाद ही तुम्हें मिलेगी ठीक है देखो गुल देखो नेत और आतंकवादी हाथ मिला रहे हैं इस देश में सब मिले हुए हैं इसलिए ना तो कभी यहां आतंकवाद खत्म हो सकता है और ना ही कभी इस देश का भला हो सकता है हाँ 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 शाका के मिलते ही इतला कर दे झाल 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 झाल